हेलो फ्रेंड्स, फूड़ीस औड गूड़ीस फैम में आपका स्वागत है, आज फिर हम एक नई रेस्पी के साथ आए हैं, इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैं गरम दूद के अंदर, एक कप गरम दूद के अंदर, एक कप डेट्स जिनकी मैंने सीर्स निकाल दिये थे, उ जब वो ठंडा हो गया, तो अब मैं उसको ग्राइंड कर लूँगी, और ग्राइंड करने के बाद इसमें मैं ओल भी डाल दूँगी, औलिव ओल, और उसको भी एक बार चला दूँगी, ताकि अच्छे से सब कुछ मिक्स हो जाए, तो ये हमरा अच्छे से मिक्स हो चुका है, अब मैं इसको बॉल में निकाल लूँगी, और ये जार है, इसको मैंने फिर से इसमें दूग डाल के, इसी मैं एड कर दूँगी, क्यूंकि हम वेस्ट नहीं करेंगे, अब मैं इसमें आठा डाल दूँगी, हमने मैदा नहीं यूज किया है, हल्दी बनाने के लिए आठे का यूज किया है, ना ही हमने शुगर इसमें डाली है, सिर्फ डेट्स डाली है, जो कि नैच्रल शुगर है, अब इसी में बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर, और चु डाल दिया है और इसी को हमने जो ड्राइ इंग्रीडियंट्स है उनको चान लूगी तो इसको अच्छे से मिक्स करना है हमने बैटर कोई एक सार कर लेना है थोड़ा गाड़ा लग रहा है तो नॉर्मल टेंपरेचर का दूद मैंने उलड़ी रखा हुआ है तो इसमें थोड़ा थोड़ा दूद एड़ कर लेंगी अब उसी जार के अंदर दूद डालके उसको अच्छे से हिला लेंगे और वही डाल देंगे तो हमारे सारे जो कुछ भी बचा हुआ है उसमें लैफ्ट ओवर है वो भी हमारा मिक्सर में चला जाएगा इसी में मैं आदा कप क्रैंबेरिस डाल दूँगी मुझे क्रैंबेरिस बहुत ही पसंद है तो इसको भी मिक्स कर लेंगे हमने जो मुल्ड है उसको ग्रीस कर लूँगी बैटर हमारा तियार है बस इसमें हमने डाल देना है बहुत ज्यादा ओवर्लोड नहीं करना है बस उसके उपर तक हमने सिर्फ भरना है उसके उपर नहीं ज्यादा रखेंगे तो यह हमारे फिल हो गया है अब इसके उपर क्रैन बेरी से इसको डैकोरेट भी कर देंगे इन दा मीन टाइम मैंने ओवन जो है वो प्री हीट होने के लिए रख दिया है 170 के उपर और वो जैसे ही हीट हो जाएगा तो मैं इसके अंदर इसको रखतूंगी 40-45 मिनट्स के लिए और बीच बीच में चेक भी करती रहोंगी एक बार चेक कर लूँगी पिन से तो अगर जो मेरी रेस्पी आपको पसंद आए तो प्लीज मुझे सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें कमेंट करें तो देखिए अब हमारे मफिन्स बिल्कुल रेडी हैं बहुत ही सुन्दर दिख रहे हैं थेंक्स वर वाचिंग झाल झाल